दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे sweet sour chicken. दोस्तों, ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, इसको खट्टा मीठा भी कहते हैं। इसको बनाने के लिए दोस्तों हमारे पास यहाँ पे मांस वाला chicken है, जैसे कि आप देख सकते हो। इस recipe में हमें हड्डी नहीं चाहिए। इसको बनाने के लिए दोस्तों हम सबसे पहले बड़े बर्तन में एक अंडा तोड़ लेंगे। उसके बाद दोस्तों इसको हम अच्छे से फेंटेंगे। दोस्तों अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल की घंटी को बजाना ना भूलिएगा। अच्छे से इसको फेंटने के बाद दोस्तों अब इसमें हम डालेंगे एक कटोरी कॉर्नफ्लावर। अब हम डालेंगे एक कटोरी सोया सॉस और इसमें डालेंगे दोस्तों आधा चम्मच बेकिंग सोडा, विनेगर डालेंगे दो चम्मच। उसके बाद दोस्तों इसको अच्छे से फेंटेंगे। दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और ये recipe को अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा। तेरा दोस्तों इसको अच्छे से मैं फेंट दी हूँ, इसी तरह से इसको हमें फेंटना है। उसके बाद अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक या स्वादानुसार, इसको भी अच्छे से फेंट देंगे। अच्छे से फेंटने के बाद दोस्तों फिर से इसमें अब हम डालेंगे chicken. इसको मैं अच्छे धो करके साफ़ कर ली थी, इसको हम इसमें डाल देंगे। अच्छे से मिलाएंगे इसको दोस्तों। उसके बाद दोस्तों मिलाने के बाद इसको कवर कर देंगे और आधा घंटा के लिए हम फ्रिज में रख देंगे। उसके बाद दोस्तों तब तक हम करते हैं दूसरा काम। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास यहाँ पे एक कटोरी मैदा है, इसको हम डाल देंगे किसी बड़े बर्तन में। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच बेकिंग सोडा, आधा चम्मच नमक। नमक ध्यान से ही डालेंगे क्योंकि हम नमक पहले भी डाल चुके हैं। इसको हम अच्छे से मिलाएंगे। उसके बाद दोस्तों इसमें हम डालेंगे कॉर्नफ्लावर, इसको भी अच्छे से मिला देंगे। तेरा दोस्तों ये मिल गया अच्छे से। इधर आधा घंटा हो गया अच्छे से, ये फूल भी गया chicken. इसको हम खोलेंगे अब। तो दोस्तों आप देख सकते हो। उसके बाद इसको हम पाउडर में डालेंगे जो हम पहले से बना के रखे हैं। इसमें हम chicken को अच्छे से कोट करेंगे इस तरह से, ये देखिए। तेरा दोस्तों ये कोट हो गया। तो चलते हैं हम कढ़ाई की तरफ। कढ़ाई में हम डालेंगे रिफाइंड तेल। तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए दोस्तों। अब इसमें हम डालेंगे chicken. इसको हम मीडियम लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे। पलट देंगे इसको हम।
तेरा दोस्तों आप देख सकते हो कितने अच्छे से ये फ्राई हो गया है। इसको हम कढ़ाई से बाहर कर लेंगे अब। इसी तरह इसको हमें फ्राई करना है। उसके बाद दोस्तों हम फिर से डालेंगे कढ़ाई में सरसों का तेल। तेल गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे हरा वाला प्याज। अब इसमें हम डालेंगे दोस्तों जो सूखा वाला प्याज होता है वो। सूखी लाल मिर्च को मैंने पानी में डिप करके रखी थी, ये डाल देंगे। इन सबको थोड़ा सा भूनेंगे। भूनने के बाद दोस्तों इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी अच्छे से भूनेंगे। उसके बाद दोस्तों अब इसमें हम डालेंगे प्याज का हरा वाला पार्ट और एक शिमला मिर्च। इस तरह से मैं कट कर ली हूँ, इसको हम डाल देंगे। इसको भी अच्छे से मिलाएँगे। उसके बाद दोस्तों अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। इसको भी अच्छे से मिला देंगे। अच्छे से मिलाने के बाद दोस्तों इसको हम ढक देंगे दो मिनट के लिए मीडियम आंच पे। दो मिनट हो गए दोस्तों, अब हम खोलेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो सब्जियाँ पक गई हैं अच्छे से। एक बार इसको हम डुला देंगे। डुलाने के बाद दोस्तों इसमें हम डालेंगे आधा कटोरी सोया सॉस। उसके बाद दोस्तों हम डालेंगे, यहाँ पे मैं एक चम्मच कॉर्नफ्लावर को घोल बना ली हूँ, इसको हम डाल देंगे। अच्छे से मिलाएँगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो कितना गाढ़ा हो गया। इसमें हम chicken की फ़िश डाल देंगे, इसको भी अच्छे से मिलाएँगे। अच्छे से मिलाने के बाद दोस्तों अब इसको हम ढक देंगे पाँच मिनट के लिए मीडियम आंच पे। पाँच मिनट हो गए दोस्तों, अब हम खोलेंगे। तेरा दोस्तों आप देख सकते हो ये कितने अच्छे से पक गया है। अब हम गैस की आंच बंद कर देंगे और इसको हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे।